अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घरों में ठीक ठाक होंगे और ख़ुश होंगे। आज इस वीडियो में मैं Biryani Recipe शेयर करूँगी जो कि मेरी अम्मी और भाभी बनाएंगी। सबसे पहले हम छः किलो चावल लेंगे, उसको दो घंटे पहले भिगो कर रख देंगे पानी के अंदर। फिर हम तीन किलो प्याज लेंगे। तीन किलो प्याज को बारीक बारीक काट कर एक किलो तेल में डालेंगे और उसको अच्छे से फ्राई करेंगे। जब तक फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन कलर और ला, लाइट ब्राउन कलर का नहीं हो जाता है। फिर उसके बाद हम आ, चिकन चढ़ाएंगे। छः किलो चिकन को चढ़ाएंगे और बॉईल करेंगे जब तक ये पक जाए। इसको अच्छे से पकाएंगे। फिर उसके बाद अब हम जाएंगे आलू की तरफ। आलू लेंगे, आलू के अंदर हम जर्दे का रंग डालेंगे। फिर ये हमने लिया अदरक, धनिया और लेमन। और फिर ये बाकी सामान है, लीमू को गोल गोल काटा, पुदीना, हरी मिर्च, प्याज और ये हरी मिर्च और ये धनिया। और फिर हमने लिया दही, आधा किलो दही है। और ये है एक पाव, एक पाव खुला Biryani Masala जो कि शॉप से आसानी से मिल जाती है। और ये हमने लिया टमाटर, टमाटर चार किलो टमाटर को गोल गोल काटा। फिर अब इसको हमने टमाटर को डाला हमने प्याज के अंदर। प्याज हमारा फ्राई हो चुका था, हमने उसके ऊपर पहले अदरक और धन अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला। फिर उसके ऊपर हमने टमाटर डाला। इसको अच्छे से हम चमचा घुमाते जाएंगे और इसको पकाएंगे, भून पकाएंगे, चमचा हिलाएंगे और उसको पकाएंगे, पकाते जाएंगे। जब तक पकाएंगे जब तक ये पक ना जाए। फिर जब हम अब हम इसको रख के फिर हम जाएंगे चावल के पानी की तरफ। चावल का पानी जो हमने चढ़ाया बॉयल होने के लिए, उसके अंदर हमने आधा चम्मच हमने काला Zeera जो होता है, ब्लैक कलर का जो Zeera होता है वो डालेंगे और उसको बॉयल करने के लिए रखेंगे। अब हम जाएंगे वापस टमाटर की तरफ। टमाटर हमारा थोड़ा सा बन चुका है। अब उसके अंदर हमने आधा किलो जो दही था दही डालेंगे। दही को डालने के बाद हम चमचा हिलाएंगे, अच्छे से इसको पकाएंगे। अब हम दही को टमाटर के साथ मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स करते जाएंगे जब तक ये सही से मिक्स नहीं हो जाता। साथ में ये हमारा पकता भी जाएगा।
उसके बाद जब हमारा ये टमाटर बन जाएगा फिर हम इसके ऊपर डालेंगे मसाला और हमने इसके ऊपर नमक भी डाला है हिस्ब ज़ायका, जितना हमने इतना तेज़ नहीं डाला, कम डाला है। और इसके ऊपर imli, थोड़ी बहुत imli डाली है, इसको अच्छे से अब मिक्स करेंगे और 10 से 15 मिनट रखेंगे पकने के लिए। अब जब ये बन गया इसके ऊपर हमने हरी मिर्च डाली। अब जितना भी हमने गोश्त चढ़ाया था सारा इसके अंदर डालेंगे, लेकिन यखनी नहीं डालेंगे, सिर्फ खाली गोश्त। सारा गोश्त इसके अंदर डाल के फिर उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जितना भी गोश्त था उसको फिर अच्छे से मिक्स करेंगे और उसको आ, फिर इसको 10 से 15 मिनट रखेंगे हल्की आंच पे ताकि ये पक जाए सही से। अब हम चम्मच हिलाएंगे और उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से अब हम मिक्स करेंगे ये चम्मच को हिलाकर। इसके बाद इसको 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे ताकि ये बन जाए। 10 से 15 मिनट बाद जब हम इसको देखेंगे तो ये तैयार होगा। अब 10-15 मिनट बाद जब हमने देखा तो ये हमारा रेडी था। अब हम इसको साइड में रखेंगे और चावल के पानी की तरफ जाएंगे। चावल का पानी हमारा बॉयल हो चुका था। अब हम उसके अंदर चावल हमने डाल दिया। अब अब इसके ऊपर हम नींबू डालेंगे। नींबू डालने से ये होता है जो हमारे चावल है वो बड़े-बड़े हो जाते हैं। मेरी अम्मी का कहना है कि नींबू डालने से चावल बड़े हो जाते हैं। फिर 25 मिनट बाद हम देखेंगे चावल हमारा पक गया है। इसको चेक करेंगे हाथों से, नरम हो गया है। अब हम इस चावल का पानी खाली करेंगे किसी स्टील जाली में। अब हम जाएंगे बिरयानी की तरफ। सबसे पहले हम पतीली के अंदर सालन का तेल डालेंगे, फिर उसके ऊपर हम चावल डालेंगे। सारा मतलब आधा चावल डालेंगे, फिर उसके ऊपर हम आधा चावल डालने के बाद सालन डालेंगे, आधा सालन भी डालेंगे।
फिर आधा सालन डालने के बाद जो हमने चीज़ें रखी थी, धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, धनिया, पुदीना और इसके अलावा प्याज, वो सब डालेंगे। लीमू, आलू, ये आलू डाला, आधा यहाँ पे डालेंगे आलू, फिर आधा ऊपर वाले लेयर पे डालेंगे। ये प्याज है जो फ्राई प्याज, जो जो प्याज हमने फ्राई किया था ना, वो है वो। ये फिर धनिया, फिर लीमू, ये पुदीना। अब बाकी जो चावल बचा था वो डालेंगे। अब फिर बाकी जितना भी सालन बचा था वो सारा डाल देंगे। ये मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ क्योंकि वीडियो में बहुत शोर शराबा था, तो फिर मैंने बाद में वॉइस ओवर किया है। और ये बाकी जो सालन था वो सब डालेंगे, जितना भी सालन था वो सब डालकर फिर बाकी वही सब आलू, धनिया, पुदीना, सब प्याज वगैरह सब डालकर फिर इसको दम पे रखेंगे। दम पे जब हम रखेंगे ना तो हम वो जो पतीली का जो कवर होता है उसके ऊपर हम एक चादर है, थोड़ा मोटा सा चादर, वो पतीली के कवर पर चढ़ाएंगे ताकि सही से दम लग जाए, हवा बाहर ना निकले। अब सब कुछ डालेंगे, धनिया पुदीना डालकर फिर दम पे रखेंगे। दम पे तकरीबन इतना रखेंगे कि जब सबसे पहले तो तेज़ आंच पे रखेंगे दम पे और कवर बंद कर देंगे। फिर जब आवाज़ आएगी चावल की तो फिर हम उसके बाद तकरीबन पंद्रह मिनट, दस पंद्रह मिनट ऐसे आवाज़ आना शुरू हो जाएगी पतीली में से, फिर हम बंद कर देंगे। अब प्याज डालने के बाद ये सब कुछ डाल लिया। अब हम इसको दम पे रखेंगे। जिस तरह मैंने बोला था कि ये कपड़ा है और ये फुल तेज़ आंच पे, फुल तेज़ आंच पे रखेंगे। अब हम जाएंगे रोटी बनाने। ये पेड़े बना कर रखे हैं रोटी के लिए और फिर तंदूर जलाएंगे। यह है तंदूर। तंदूर दस मिनट पहले जलाते हैं। अब हम बनाएंगे रोटी। गोल गोल बनाते जाएंगे जब तक हमारा तंदूर भी गर्म हो जाएगा। ये रोटी बन रही है, पहले इसको गोल बनाएंगे, फिर उसके बाद इसको तंदूर पे लगाएंगे। हमारे यहाँ तंदूर की रोटी बनती है, तवे की नहीं बनती।
जब तक हमारी बिरयानी में भी दम लग जाएगा। ये हमने रोटी बनाई, अब हम उसको तंदूर पर लगाएंगे। फिर पाँच मिनट बाद हमारी रोटी तैयार होगी। हमने रोटी निकाली और तब तक हमारी बिरयानी भी बन गई होगी। हमारी बिरयानी भी तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे और टेस्ट करेंगे। टेस्ट करने के बाद बिरयानी बहुत मज़े की बनी थी। अगर आप चाहें तो आप इस रेसिपी को ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।